तो ऑप्शन में क्या होता है ना, ऑप्शन वैसे है क्या चीज, हम लोग जो अभी तक पढ़े हैं ऑप्शन, एक मिनट रुकना, थोड़ा पेन दिक्कत दे रहा है, just give me a moment again. अच्छा ये इधर ही आया है क्या? हम्म, सो बेसिकली ऑप्शन में हमने अभी तक क्या पढ़ा है, सबको वॉइस आ रहा है मेरा? तो ऑप्शन में क्या है, फॉरवर्ड कमिटमेंट है कि कॉन्टिंजेंट क्लेम है, ये बताओ सबसे पहले। कॉन्टिंजेंट क्लेम है, ठीक है। ऑप्शन में हमने ये पढ़ लिया है कि ये कॉन्टिंजेंट क्लेम है, तो इसका पे ऑफ हमने वगैरह सारा स्टडी कर चुका है कि ऐसे अगर ऐसे जाएगा तो कॉल बाय है। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। ऐसे जा रहा है तो कॉल बाय है, ऐसे जा रहा है तो कॉल सेल है, ऐसे जा रहा है तो पुट बाय है, और ऐसे जा रहा है तो पुट सेल है। ये बेसिक चीज अपने को पता है। हेडिंग लगाना, बाइनोमियल मॉडल। बाइनोमियल मॉडल, देखो बाइनोमियल मॉडल के पहले अपने को ये समझना पड़ेगा कितना टाइप का ऑप्शन होता है, ठीक है। ऑप्शन तुम्हारा दो टाइप का होता है, एक होता है यूरोपियन, लिखते चलो, ये खाली एक्सपायरी पे ही एक्सरसाइज होगा, इसलिए लिखे ऑन एक्सपायरी। और एक जो होता है American, this is on और बिफोर एक्सपायरी, ठीक है। एक है एक्सपायरी पे और एक है ऑन और बिफोर एक्सपायरी। माने अमेरिकन ऑप्शन जो है वो कभी भी एक्सरसाइज हो सकता है और यूरोपियन ऑप्शन जो है वो खाली एक्सपायरी पे ही एक्सरसाइज होगा, ठीक है। हल्का गर्म किया कि ज्यादा? हाँ ठीक है, ठीक।
ठीक है, अब जैसे एक चीज समझना, हम लोग डिस्कस करते हैं अमेरिकन और यूरोपियन को, ठीक है। एक क्वेश्चन मैं रेज करता हूं, is it optimal to exercise American call option early? बोलो, is it optimal to exercise American call option early? बताइए, यस नो बोलो। क्वेश्चन है, is it optimal to exercise American call option early? Optimal का मतलब है क्या अपने को फायदा होगा अगर अपने अमेरिकन ऑप्शन को पहले एक्सरसाइज करेंगे तो। थिंक फ्रॉम, uh, ऑप्शन का जो ब्रेकअप था ना, कि ऑप्शन का जो प्रीमियम है उसका दो पार्ट होता है, एक होता है इंट्रिंसिक वैल्यू और एक होता है टाइम वैल्यू। इस तरीके से सोचो, क्यों एक्सपायरी पे। तो क्वेश्चन ये है, is it optimal to exercise American call option early? The answer is no. The answer is no. अभी आंसर क्यों नो है ये भी समझ लो। अगर अपने ऑप्शन को पहले एक्सरसाइज करते हैं, ठीक है, एक एग्जांपल लेते हैं, नंबर से बेटर समझ में आता है। स्ट्राइक प्राइस है अपना 500, ऑप्शन का जो प्राइस है वो है 55 एंड स्पॉट चल रहा है 530, तो इंट्रिंसिक वैल्यू कितना है? कॉल ऑप्शन का बात हो रहा है, इंट्रिंसिक वैल्यू कितना है? 30। क्योंकि अगर आज एक्सरसाइज करेंगे तो कितना होगा? स्पॉट माइनस स्ट्राइक 30 है ना, और बाकी का क्या है? बाकी का है 55 माइनस 30 जो है वो कितने का है? देखो 55 का एक ब्रेकअप होगा ना, ये जो 55 है इसका एक ब्रेकअप होगा। 55 का ब्रेकअप क्या बोलता है? 530 माइनस 500, तो ये अपना हो गया 30, एंड 25 जो आ रहा है बैलेंस का, ये बेसिकली अपना है इंट्रिंसिक वैल्यू और ये बेसिकली अपना है टाइम वैल्यू। अब एक चीज सोचो, अगर मैं ऑप्शन को एक्सरसाइज करता हूं तो मेरे को कितना रुपया मिलेगा? 30। लेकिन अगर मैं ऑप्शन को सेल करता हूं तो कितना मिलेगा?
55, because option का मार्केट वैल्यू कितना चल रहा है? 55। वापस से बोल रहा हूं, अगर मैं ऑप्शन को एक्सरसाइज करता हूं तो कितना मिलेगा? 30। और अगर मैं ऑप्शन को सेल करता हूं तो कितना मिलेगा? 55। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? It is never optimal to exercise a call option early. ठीक है, लिखो, पहले ये क्वेश्चन लिख लेना। It is never optimal, it is never optimal to exercise, it is never optimal to exercise the call option early. It is never optimal to exercise the American call option early because, because when we sell the option, because when we sell the option, when we sell the option, we get both. We get both. क्या क्या मिलता है जल्दी बताइए। When we sell the option, we get both. क्या क्या? Intrinsic value as well as time value. We get intrinsic value as well as time value. But when we exercise the option, but when we exercise the option, we get only what? We get only what? Intrinsic value. But when we exercise the option, we get only intrinsic value. Full stop. ठीक है ना? अब जैसे एक चीज देखो, ये स्ट्राइक प्राइस है, ठीक है, और ये स्पॉट है। स्पॉट तुम्हारा चल रहा है मान लो 450, ठीक है, और ये अपने मैच्योरिटी बना देते हैं, ये अपने मैच्योरिटी बना देते हैं, ठीक है। तो शेयर प्राइस का ग्राफ कैसे जाएगा ध्यान देना। हो सकता है वो यहां पर आके टिके, हो सकता है वो यहां पर आके टिके, हो सकता है वो यहाँ पर आके टिके। तो शेयर प्राइस तो शेयर प्राइस मैच्योरिटी पे क्या होगा, ठीक है? अगर अपने यूरोपियन ऑप्शन का बात करते हैं तो अपने को चाहिए कि शेयर प्राइस मैच्योरिटी पे क्या होगा, क्योंकि अपना तो कॉन्टिंजेंट क्लेम है ना। कॉन्टिंजेंट क्लेम का मतलब क्या होता है कि भाई फ्यूचर में, मतलब अगर अपने यूरोपियन ऑप्शन का बात करते हैं तो इसको खाली अपने एक्सरसाइज कर सकते हैं एक्सपायरी पे। तो एक्सपायरी पे जब अपने एक्सरसाइज करेंगे तो उस समय का अपने को शेयर प्राइस चाहिए होगा, तो उस समय का शेयर प्राइस तो कुछ भी हो सकता है ना, हजार, नौ सौ, आठ सौ, सात सौ, छह सौ, पांच सौ, चार सौ, तीन सौ, दो सौ, कुछ भी हो सकता है। उस समय का जो अपना फ्यूचर में बेसिकली मैच्योरिटी पे जो अपना शेयर प्राइस है वो तो कुछ भी हो सकता है। अगर अपने अमेरिकन का बात करते हैं तो अपने को ये जो अपने पाथ बनाए ना, पाथ, ये जो अपने पाथ बनाए, फॉर एग्जांपल ये वाला जो अपने पाथ बनाए हैं, तो ये पाथ का अपने को सारा डेटा पॉइंट चाहिए होगा, क्योंकि अमेरिकन को क्या कर सकते हैं, ऑन और बिफोर एक्सपायरी, राइट। तो ये लोग बोला ये जो शेयर प्राइस का जो ग्राफ है इसको प्रेडिक्ट करना तो बहुत दिक्कत है, तो बोलता है एक सिंप्लीफिकेशन एजम्पशन मानेंगे। तो बोलता है एक सिंप्लीफिकेशन एजम्पशन क्या मानेंगे, ध्यान देना, सिंप्लीफिकेशन एजम्पशन दोबारा से बना रहे हैं। ये मेरा हो गया स्ट्राइक प्राइस एक्सिस 500, ठीक है। ये लोग क्या बोलता है, ये लोग क्या बोलता है, बोलता है मान लीजिए शेयर प्राइस आज है एस जीरो फोर फिफ्टी, मैंने टाइम जीरो पे, ठीक है। अब अपने एक्स एक्सिस पे माप रहे टाइम पीरियड, ठीक है। बोलता है 450 से मान लीजिए मार्केट अगर अच्छा हुआ तो या तो शेयर ऊपर जाएगा, मार्केट अगर खराब हुआ तो या तो शेयर नीचे जाएगा, ठीक है। ये मैंने फ्लैट बना दिया है, ठीक है, ऐसे मान लो नीचे की तरफ मान लो, ठीक है। बोलता है मार्केट अगर बढ़िया हुआ तो अपसाइड जाएगा 25% और मार्केट अगर खराब हुआ तो डाउन साइड जाएगा 15%। तो क्या क्या हो सकता है बताइए, शेयर प्राइस मैच्योरिटी पे क्या क्या हो सकता है बताइए, फटाफट से बताइए, कैलसी में करिए कितना आता है। मैंने बोलने का मतलब है 450 इंटू वन पॉइंट टू फाइव होगा या फिर 450 इंटू 0.85 होगा। तो मैच्योरिटी पे क्या क्या हो सकता है बताइए। हाँ, और यहाँ पर
Three eighty two point five.
Is it clear? हाँ, कोई बोलेगा कि सर इससे बेहुदा एजम्पशन तो हो ही नहीं सकता है, इससे बेहुदा एजम्पशन हो नहीं सकता, लेकिन सिंप्लीफिकेशन टेक्निक है। हम लोग मान रहे हैं कि ऊपर जाएगा तो कितना होगा, नीचे जाएगा तो कितना होगा, और अपने ये मान रहे एक टाइम पीरियड में, one period binomial, one period binomial, ठीक है, one period binomial. Sir two three four भी होता है क्या? हाँ होता है, ठीक है, वो बात का चीज है, वो वो बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी वन पीरियड बाइनोमियल पे फोकस करो। शेयर प्राइस अगर ऊपर जाएगा तो क्या होगा, शेयर प्राइस अगर नीचे जाएगा तो क्या होगा। वन पीरियड मतलब अपने एक पीरियड में देख रहे हैं। अब एक पीरियड कुछ भी हो सकता है, मान लो तीन महीना, माने ये जो मूवमेंट जो है ये अभी एक पीरियड में मेजर हो रहा है, फिर अगर टू पीरियड होगा तो यहाँ से भी ऊपर नीचे, यहाँ से भी ऊपर नीचे, ऐसे ट्री बनेगा, एक तो ट्री बनेगा। अब जैसे जितना भी सारा डेरिवेटिव्स का प्राइसिंग होता है, ठीक है, तुम डेरिवेटिव्स में मतलब ऑप्शन फ्यूचर कुछ भी ले लो, सारा का सारा जो डेरिवेटिव का जो प्राइसिंग होता है ना वो रिस्क फ्री होता है। मतलब ऐसा समझते हैं, आ, रिस्क फ्री भूल से बोल दिया, वो सारा का सारा रिस्क न्यूट्रल होता है, ठीक है। Now what do we mean by, एक बार इसको पहले कॉपी कर लो, एक बार इसको कॉपी कर लो, मेरे को एक मिनट का टाइम देना।
Okay, तो जैसे देखो जितना भी सारा यहाँ पर एक नोट में लिखो अब इसके बाद में, all derivatives pricing is done in risk neutral world.
मैं रिस्क फ्री भूल से बोल दिया था, अब ध्यान से सुनो। बेसिकली रिस्क न्यूट्रल का मतलब क्या है, एक्चुअल में क्या होता है, एक्चुअल में जो इन्वेस्टर्स है वो लोग रिस्क एवर्स है। रिस्क एवर्स का मतलब क्या है, अगर हम ज्यादा रिस्क लेंगे तो हमको ज्यादा रिटर्न चाहिए। रिस्क न्यूट्रल का मतलब क्या है, क्या बोलता है, आप चाहे गवर्नमेंट बॉन्ड में इन्वेस्ट करिए, चाहे आप कॉर्पोरेट बॉन्ड में इन्वेस्ट करिए, चाहे आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करिए, चाहे आप गोल्ड में इन्वेस्ट कीजिए, सिल्वर में इन्वेस्ट कीजिए, शेयर्स में इन्वेस्ट कीजिए, किसी में कुछ भी करिए, आपको सब में जो मिलेगा वो है आरएफ। आरएफ मतलब क्या होता है, रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट, ठीक है। रिस्क न्यूट्रल मतलब क्या, रिस्क को बिल्कुल इज्जत नहीं देंगे, ठीक है। तो कोई भी एसेट क्लास में आप इन्वेस्ट करिए, आपको क्या मिलेगा, रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट, ठीक है। हम लोग जब फ्यूचर्स किए थे तो मैंने आपको क्या बोला था, एस जीरो बेसिकली जो आज का शेयर का दाम है वन प्लस आर पार्टी। अपने जब के जीरो का प्राइसिंग किए थे, याद करो एक बार, अपने जब के जीरो का प्राइसिंग किए थे तो क्या किए थे, S zero one plus R power T, याद आ रहा है? ये जो आर है ये क्या है, ये रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट है, क्योंकि फ्यूचर्स का भी प्राइसिंग किसमें हो रहा है, रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में हो रहा है, मतलब रिस्क को बिल्कुल इज्जत नहीं दिया जा रहा है, ठीक है ना, रिस्क को बिल्कुल इज्जत नहीं दिया जाए। वैसे अगर देखा जाए तो शेयर क्या है, रिस्की एसेट है, तो अगर रिस्की एसेट है तो जो रिटर्न होना चाहिए वो भी रिस्क, रिस्क वाला होना चाहिए ना। अगर मान लो रिस्क फ्री रिटर्न है चार परसेंट का, तो शेयर्स का कितना होना चाहिए, दस परसेंट बारह परसेंट होना चाहिए। तो वो बहुत सारे क्राइटेरिया पे डिपेंड करता है, बट अपने को ये पता कैसे चलेगा कि शेयर का रिटर्न कितना होना चाहिए, तो वो भी एक प्रॉब्लमेटिक चीज है, ठीक है। तो इसीलिए अपने क्या करते हैं, रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड मान के चलते हैं। रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड का मतलब क्या, सारा का सारा जो एसेट्स है वो क्या अर्न करेगा, रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट, क्योंकि risk free interest rate market से बहुत इजीली ऑब्जर्वेबल है, ठीक है। एक्चुअल में लेकिन कैसे होते हैं इन्वेस्टर्स, रिस्क एवर्स, ठीक है। All derivatives pricing is done in risk neutral world, ठीक है। तो आपको एक बात बताता हूं, आपको एक बात बताता हूं, जो अपना जो शेयर है, अपना जो शेयर है, शेयर का दाम आज कितना चल रहा है, शेयर का दाम जो अपने जो शेयर लिए थे ये वाला, ये तो हमने शेयर लिए ना, शेयर का दाम आज कितना चल रहा है, फोर फिफ्टी। एक साल के बाद में शेयर का एक्सपेक्टेड दाम कितना हो जाएगा रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में, रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में एक साल के बाद में शेयर का एक्सपेक्टेड दाम कितना हो जाएगा बताओ, four fifty into one plus R power one, जो भी मेरा रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट है वो ना, मान लेते हैं अपना जो रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट है वो चार परसेंट का है, मान लेते हैं अपना जो रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट है वो चार परसेंट का है, ठीक है। अपना जो रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट है वो है चार परसेंट का, ठीक है। अब एक चीज समझना, अब एक चीज समझना, मैं बोलता हूं ये जो चीज है ना, ऊपर जाएगा इसका एक प्रोबेबिलिटी होगा, ऊपर जाएगा इसका एक प्रोबेबिलिटी होगा, नीचे जाएगा वन माइनस ऊपर जाने का प्रोबेबिलिटी, ठीक है। तो अब मैं एक नया चीज डिफाइन करता हूं जिसका नाम है क्यू। क्यू का मतलब क्या है? Up move probability in risk neutral world. मतलब अपने तो रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में काम कर रहे हैं ना, शेयर प्राइस ऊपर जाएगा, शेयर प्राइस ऊपर जाएगा, इसका एक प्रोबेबिलिटी होगा। ऊपर जाने से पे ऑफ कितना हो रहा है? ऊपर जाने से, ये तो अपना शेयर का प्राइस है ना, अपने को शेयर का प्राइस तो मिल गया, अपना स्ट्राइक प्राइस कितना है? 500 है। मान लेते हैं जो टाइम पीरियड है वो वन ईयर का है, टाइम पीरियड जो है वो वन ईयर का है, ठीक है। अगर अपना share price at maturity 562 तो अपना पे ऑफ क्या होगा कॉल ऑप्शन से? 62.5 और नीचे जाने से जीरो है कि नहीं? बोलो हाँ या ना। मैं बोलता हूं 62.5 होगा, इसका एक प्रोबेबिलिटी होगा ना, वो क्यू है, और जीरो होगा इसका भी एक प्रोबेबिलिटी होगा, वन माइनस क्यू है। तो ये वाला करके अपन टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अपना बस खाली ये है, ये क्या है अपना, this is our expected pay off, this is our expected pay off. एक चीज समझना, मैं बोलता हूं आज के दिन पे, मैंने आपको शुरू से समझाया है चीज, आप कॉल ऑप्शन को एक लॉटरी का टिकट की तरह सोचो। लॉटरी में क्या होता है, उठा तो ठीक है, नहीं उठा तो क्या करते हैं, फाड़ के फेंक देते हैं। अभी अपना ये जो लॉटरी का टिकट है, जो कॉल ऑप्शन है, उठने से कितना रुपया उठेगा, उठने से कितना रुपया उठेगा, 62.5, और उठेगा सबका तो नहीं उठेगा, इसका एक प्रोबेबिलिटी होगा, तो इंटू क्यू। क्यू क्या है, रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड का अप मूव का प्रोबेबिलिटी, ऊपर जाने का प्रोबेबिलिटी। रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में शेयर प्राइस ऊपर जाएगा, इसका प्रोबेबिलिटी, ठीक है। अब मैं बोलता हूं अपने आज लॉटरी का टिकट का एक प्राइस पे करते हैं ना, तो आज का अगर अपने को प्राइस निकालना है तो कैसे निकालेंगे, फ्यूचर में जो पे ऑफ होगा उसका होने का प्रोबेबिलिटी और फिर उसको टानेंगे। फ्यूचर में जो पे ऑफ होगा उसका होने का प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई, तो क्या आएगा, एक्सपेक्टेड पे ऑफ आएगा, फिर उसको टानेंगे एक साल, तो इसको अपने क्या करेंगे, ये जो है 62.5 है, इसको क्यू से मल्टीप्लाई करें, फिर डिवाइड किससे करेंगे, वन प्लस are से, मतलब क्या 62.5 इंटू क्यू बाय 1.04, हाँ यही आएगा ना, बोलो हाँ या ना। कॉपी करिए पहले इसको, ये वाला कॉपी हो गया। अब देखो ये जो है ना अप मूव प्रोबेबिलिटी का एक फॉर्मूला है। फॉर्मूला क्या बोलता है, अपना जो रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट का जो फैक्टर है 1.04 माइनस अपना जो डाउन मूव फैक्टर है 0.85 whole divide by up move factor जो है माइनस डाउन मूव फैक्टर। ठीक है, इसको अपने क्या बोलेंगे, इंटरेस्ट रेट का जो फैक्टर है minus down move factor by up move factor minus down move factor. ठीक है, बताइए क्यू कितना आ रहा है अपना, जीरो पॉइंट, सबका यही आ रहा है, चेक करो तो सबका यही आएगा ना। एक साल के बाद में शेयर प्राइस का एक्सपेक्टेशन कितना होगा, कितना था शेयर प्राइस का दाम, 450 इंटू 1.04 कैलकुलेट करिए कितना आता है। हम्म, 468 आ रहा है। तो इसका मतलब क्या हो गया, ऊपर जाने से शेयर का दाम कितना हो रहा है, 562.5 इंटू उसका एक्सपेक्टेशन, सॉरी ऊपर जाने से शेयर का दाम हो रहा है 562.5 इंटू उसका होने का प्रोबेबिलिटी, प्लस अगर शेयर प्राइस नीचे जा रहा है तो कितना रुपया हो रहा है, 3। शेयर प्राइस नीचे जाने से कितना हो रहा है, 382.5 इंटू करेंगे 1 माइनस क्यू, इंटू करेंगे 1 minus Q, this will be equal to what, एक साल बाद अपना शेयर प्राइस का जो एक्सपेक्टेशन है वो कितना है, 468। यहां से बस क्यू सॉल्व कीजिए, देखिए सेम आएगा। यहां से बस क्यू सॉल्व कीजिए, देखिए कितना आ रहा है। क्यों शेयर प्राइस को वन प्लस are से मल्टीप्लाई कर रहे हैं? क्योंकि अपने रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में है, चाहे शेयर हो, चाहे फ्यूचर हो, चाहे ऑप्शन हो, चाहे कुछ भी हो, सारा का सारा जो इंटरेस्ट रेट होगा क्या होगा, रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट होगा, ठीक है। रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में रिस्क को बिल्कुल इज्जत नहीं दिया गया है। सेम आ रहा है? हाँ, तो क्यू का फॉर्मूला यहां से आ रहा है। कोई अगर थर्स्ट अपना सेटिस्फाई करना चाहता है कि सर क्यू का फॉर्मूला कैसे लिखे, क्यू का फॉर्मूला यहां से आ रहा है। बहुत सिंपल है, शेयर प्राइस अगर ऊपर जा रहा है इंटू ऊपर जाने का प्रोबेबिलिटी प्लस शेयर प्राइस अगर नीचे जा रहा है तो नीचे जाने का प्रोबेबिलिटी which is one minus ऊपर जाने का प्रोबेबिलिटी is what, एक साल बाद शेयर प्राइस का जो एक्सपेक्टेशन है, ठीक है, हाँ ये फॉर्मूला इसी से आया है, मैंने बेसिकली ये जो है ना यहीं से ये फॉर्मूला आया है, ठीक है। अब ध्यान देना, अपना जो आ रहा था 62.5 आ रहा था क्या, इंटू क्यू का वैल्यू आ रहा है 0.475 डिवाइड बाय क्या आ रहा है 1.04। सॉल्व करके बताइए, ये हो गया कॉल ऑप्शन का प्राइस टुडे, हाँ 28.54। इस तरीके से हम लोग बाइनोमियल मॉडल में प्राइसिंग करते हैं, ठीक है।
सर ये जो ट्वेंटी फाइव परसेंट और फिफ्टीन परसेंट है ये सेम रहेगा हर सिचुएशन या चेंज करेगा?
हम्म, अरे ऑब्वियस बात है, ये तो चेंज कर सकते हैं, तो मैंने रैंडम एग्जांपल लिया है।
ओके।
अभी आपको क्या करना है, मैं आपको 5 मिनट का टाइम दे रहा हूं, आप यही सेम चीज पुट के लिए करिए, ट्राई करिए। मैं आपको 5 मिनट्स का टाइम दे रहा हूं, आप पुट का वैल्यूएशन करो सेम सम में, पुट का वैल्यूएशन करो, ट्राई करो, होगा। 5 मिनट का मैं टाइम दे रहा हूं, ट्राई करिए।
ओके, तो अगर अपने पुट का बात करते हैं तो पुट के केस में अपना पे ऑफ क्या आएगा? जीरो, और नीचे जाने से पे ऑफ क्या आ रहा है? 500 माइनस 382.5, 500 माइनस 382.5, ठीक है। ये पूरा चीज मल्टीप्लाई होगा किससे? 1 माइनस क्यू से, होल डिवाइड किससे होगा? सॉल्व के बताइए कितना आ रहा है। हाँ ठीक है, अपने एक सीखे थे put call parity, call plus present value of strike is put plus share, करके देखते हैं, ठीक है, दोनों के सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर नहीं आएगा तो फिर आर्बिट्राज होगा ना। कॉल का दाम कितना निकाले? 28.54 प्लस 500 into 1.04 to the power minus one, कितना आ रहा है इस पोर्टफोलियो का वैल्यू? और एक तरफ है अपना पुट और एक तरफ है शेयर, दोनों देखो, दोनों का वैल्यूएशन सेम आ रहा है कि अलग अलग आ रहा है? 509 दोनों केस में चेक करो, दोनों को सेम आ, दोनों को मतलब समझ में आया सबको? सब लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे यस नो, सब लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे यस और नो। चलो एक और क्वेश्चन करते हैं। शेयर प्राइस दिया हुआ है 40, ऊपर गया तो 60, नीचे गया तो 30, ठीक है। लिखो पी, पी का मतलब क्या होता है? Real world up move probability, this is 0.5।
डेल्टा दिया हुआ है 0.05 और अपने को के दिया हुआ है 45, ठीक है। आपको कॉल का वैल्यूएशन करना है, कॉल का वैल्यूएशन करना है, ट्राई करो। तुमको ये क्वेश्चन में ना चुड़ैल दिया हुआ रहेगा, इस पे ध्यान नहीं देना है। मैंने क्या बोला, हम लोग सारा वैल्यूएशन किस पे करते हैं? रिस्क न्यूट्रल में, रिस्क फ्री वर्ल्ड में, ठीक है ना, रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में। तो ये रियल वर्ल्ड का दिया, वैसे मतलब नहीं है अपने को, तो क्यू निकालना ही पड़ेगा ना। सबसे पहले अपने निकालेंगे अप मूव फैक्टर, तो वो क्या आएगा सिक्सटी बाई फोर्टी। फिर अपने निकालेंगे down move factor thirty by forty. कितना कितना आ रहा है बताइए फटाफट से। अप मूव फैक्टर और डाउन मूव फैक्टर कितना कितना आ रहा है? हाँ ठीक है, पे ऑफ बताओ, कॉल ऑप्शन का पे ऑफ बताइए। पंद्रह और जीरो, क्योंकि के फोर्टी फाइव है, क्यू निकालना पड़ेगा। Q will be what? E to the power zero point zero five minus zero point seven five by one point five minus zero point seven five. यही तो होगा ना इंटरेस्ट रेट फैक्टर, क्योंकि अब डेल्टा दिया हुआ है। Interest rate factor minus down move factor by up move factor minus down move factor. अब सॉल्व करके बताइए कॉल का वैल्यूएशन कितना आ रहा है।
Zero point four zero one four zero one six. Solve करिए अब, तो क्या आएगा? फिफ्टीन इंटू कितना आ रहा है बताइए? हाँ,
Five point seven three two.
बाकी लोग का आंसर प्लीज चैट बॉक्स पे लिखिए, उसके बाद ही आगे बढ़ेंगे, ऐसे नहीं आगे बढ़ेंगे। फाइव पॉइंट सेवन सबका आंसर आ रहा है, five point seven three two, ठीक है ना? क्लियर है सबको? अब समझ में आ रहा है? तो ये अपना जो वैल्यू हो गया, this is for C zero, ठीक है? बोलो हाँ या ना? हेडिंग लगाना, टू पीरियड बाइनोमियल, फोर्टी का शेयर है, ऊपर गया तो सिक्सटी, नीचे गया तो थर्टी, ऊपर गया तो एट्टी, नीचे गया तो फिफ्टी, नीचे जाके ऊपर गया तो फोर्टी और नीचे गया तो ट्वेंटी फाइव। बाकी सब चीज सेम है, डेल्टा दिया हुआ है। अब इसमें अगर आप ध्यान देंगे तो एक अपना Q1 बनेगा, एक अपना Q2 बनेगा और एक अपना Q3 बनेगा, क्योंकि अप मूव और डाउन मूव फैक्टर सब में सेम तो नहीं है। अप मूव और डाउन मूव फैक्टर सब में सेम तो नहीं है ना? अगर up move factor down move factor सब में सेम होगा तो फिर इसका कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है? चलो चालू करें कि तुम लोग ट्राई करेगा?
डेल्टा अपने को दिया हुआ है 0.05, इसका अपने को वैल्यूएशन करना है, ठीक है। देखो ये देखो, ये है one minus Q one, one minus Q two, one minus Q three. Down node में कैसे पहुँच सकते हैं? यहाँ पर, यहाँ कैसे पहुँच सकते हैं? One minus Q one into one minus Q three. एकदम ऊपर वाले नोड में कैसे पहुँच सकते हैं? Q one into Q two. और ये वाले नोड में कैसे पहुँच सकते हैं? अब इसमें भी अलग अलग है ना, बहुत बार सेम होता है, तो 50 में कैसे पहुँच सकते हैं?
Q
समझ गया ना, क्यू वन इंटू वन। अब पे ऑफ बताइए, स्ट्राइक प्राइस कितना दिया हुआ था अपना? हाँ वही सेम सेम क्वेश्चन चल रहा है, 45 है ना, तो यहाँ पर आ जाएगा 35, यहाँ पर आ जाएगा 5, यहाँ पर आ जाएगा 0 0, तो इन दोनों से तो मतलब ही नहीं है, है ना। 35 में कैसे पहुँचेंगे? Q one into Q two, five में कैसे पहुँचेंगे? Q one into one minus Q two, ठीक है। और अब जब टानेंगे तो दो बार टानेंगे ना, माने डिवाइड करेंगे e to the power point zero five into two से, है ना। डिवाइड जब करेंगे तो दो पीरियड पीछे लेके आ रहे हैं ना, अपने को तो वैल्यू यहाँ पर चाहिए, ठीक है। सॉल्व करके बताइए कितना आ रहा है, सॉल्व करके बताइए कितना आ रहा है। Q one, Q two, Q three निकालना पड़ेगा आपको, निकालिए, सेम मेथड से निकालिए, ट्राई कीजिए, होगा, ट्राई कीजिए, मैं 5 मिनट का टाइम दे रहा हूँ।
कितना आ रहा है बताइए? Q1 कैसे निकालेंगे ये बताओ। E to the power point zero five minus, बोलो, ये निकालने का दरकार ही नहीं है क्योंकि ये पहले वाला सेम होगा। कितना है? जीरो पॉइंट, अच्छा ये है क्या फोर जीरो वन सिक्स, ठीक है। Q2 कैसे निकाल रहे हैं? E to the power point zero five minus क्या है बताओ? नहीं कैसे आ रहा है, क्या बाय क्या?
Fifty
eighty by नीचे वाला है क्या Q2? क्या बोल रहा है, ऊपर वाला है तो। हाँ ठीक है, फिफ्टी बाय सिक्सटी, हाँ ठीक है, डाउन मूव फैक्टर आएगा fifty by sixty whole divide by eighty by sixty minus fifty by sixty, ठीक है ना।
डाउनवर्ड मूवमेंट आता है।
कितना आ रहा है?
Point four three five double
Point four three five two three five nine, ठीक है। Q3 कितना आ रहा है? जीरो। अरे उससे क्या फर्क पड़ता है, Q3 तो निकालो, फिर इसी में पुट का भी कर लेंगे ना। Q3 निकाला ही नहीं क्या तुम लोग? Q3 निकालो,
Sir point four three five nine आ रहा है, टू थ्री फाइव नाइन नहीं आ रहा।
Minus Down move factor क्या होगा?
Yes sir.
Twenty five by thirty whole divided by,
Sir Q two four point four three five nine भी आ रहा है।
हम्म
Q two point four three five nine भी आ रहा है।
एक मिनट बेटा मैं चेक कर रहा हूँ, रुको, व्हाट्सएप पे टाइप करो, मैंने चैट बॉक्स पे टाइप करो, ये यार मैंने लिख, क्या आ रहा है? Zero point four three five nine. अच्छा Q two is zero point four three five nine, ठीक है। एंड क्यू थ्री कितना आ रहा है? Zero point four three five eight. Check कर लो एक बार, ठीक है। अब अपने जब कॉल का कर रहे हैं तो ये सारा वैल्यूज डाल रहे हैं। बेसिकली क्या हो रहा है, this plus this, this whole thing into what, e to the power minus zero point zero five into two. कितना आ रहा है कॉल का वैल्यूएशन? कॉल का वैल्यूएशन कितना आ रहा है?
Seven point seven four five seven.
हाँ,
Seven point seven four five six.
Chat box पर टाइप कीजिए प्लीज, कितना आ रहा है। इसमें भी अलग अलग आंसर आ रहा है, देखो 6.9, 6.5, 6.5। हाँ, बाकी लोग का आंसर कितना आ रहा है? 6.56 आ रहा है। आदेश तेरा, तुम लोग दोनों का क्या आ रहा है? 6.56 क्या? 8 9, यही आ रहा है क्या? देखो ये लोगे ना, नेक्स्ट क्वेश्चन देखना।
ऊपर करना थोड़ा। ये वाला क्या काशवी?
हाँ यस सर, एक सेकंड। हो गया सर।
डन। चलो एक और क्वेश्चन, हाँ एक और क्वेश्चन करते हैं।
यस।
टू मंथ कॉल ऑप्शन के अपने को दे दिया है टू हंड्रेड। शेयर प्राइस या तो ऊपर जाएगा चार परसेंट या फिर नीचे आएगा तीन परसेंट एवरी मंथ। डेल्टा अपने को दिया है zero point five percent per month and S zero भी अपने को दे दिया है टू हंड्रेड। कॉल का वैल्यूएशन करना है, ट्राई करिए, मैं टाइम दे रहा हूँ दस मिनट का, ट्राई करिए, इसको बनाइए पूरा खुद से। टू मंथ कॉल है और अपने को जो डिटेल्स दिया हुआ है एवरी मंथ का दिया हुआ, मतलब कितना पीरियड का हो गया, वन पीरियड या टू पीरियड? टू पीरियड हुआ, टू पीरियड हुआ, ठीक है। बनाओ, चलो स्टार्ट करो, खुद से ट्राई करो, बनेगा।
अब इस केस में अपना जो यू है, जो अप मूव फैक्टर है, वो कितना है? 1.04। जो डी है वो है 0.97, आर जो है वो है 0.005 एंड जो अपना जो टाइम पीरियड है वो है 2, है ना। तो क्यू कैसे निकलेगा? E to the power 0.005 into 1, क्योंकि वन स्टेप का निकाल रहे पहले, minus down move factor by up move factor minus down move factor. कितना आ रहा है बताइए? यही होगा ना, ऑप्शन का पे ऑफ निकालना पड़ेगा, ऑप्शन का पे ऑफ निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर कितना आ रहा है ऑप्शन का पे ऑफ? 16.32, यहाँ पर आएगा 1 पॉइंट और यहाँ पर आएगा 0। फिर यहाँ पर अपने निकालेंगे probability Q square, 2 into Q into 1 minus Q, ऊपर जाके नीचे, नीचे जाके ऊपर, ऊपर जाके नीचे, नीचे जाके ऊपर, तो 2 इंटू हो जाएगा। यहाँ पर क्या है, मिडिल नोड सेम है अपना, यहाँ पर जो अपना मिडिल नोड है वो सेम है, बनाओगे तो समझ में आएगा। और ये आएगा 1 माइनस क्यू का स्क्वायर। क्या क्या आ रहा है बताओ एक बार, 200 के ऊपर जाने से नीचे जाने से क्या क्या आ रहा है बताओ। फिर उसके बाद ऊपर जाने से कितना आ रहा है? हाँ हम्म, नहीं वो तो सेम ही है ना, ये नीचे का।
सॉल्व करके बताइए कॉल ऑप्शन का वैल्यू कितना आ रहा है ना? 4.9 आ रहा है सबका। चेक करो कितना आ रहा है। हाँ, 4.96 नहीं आएगा, 4.9 तो आएगा सबका, 4.9 ही आ रहा है, 4.91 आ रहा है सबका। ठीक है, यहाँ तक आज सबको क्लियर हुआ? पहले ये बताओ जो बेसिक पढ़ा है बाइनोमियल का, सबको पहले ये मेरे को बताओ सबको समझ में आया कि नहीं आया? जो भी बेसिक मैंने पढ़ाया ये सबको समझ में आया कि नहीं आया, पहले तो ये बताओ। बाइनोमियल का बेसिक सबको समझ में आया? हम लोग जो डेरिवेटिव्स का जो प्राइसिंग है वो कौन से वर्ल्ड में कर रहे हैं? रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में कर रहे हैं, ठीक है, रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में कर रहे हैं, इसीलिए अपने क्या कर रहे हैं, अपने जो शेयर प्राइस का जो एक्सपेक्टेशन है एक टाइम बाद वो कैसे निकाल रहे हैं, वन प्लस आर एफ, माने रिस्क फ्री रेट यूज कर रहे हैं ना। रिस्क एवर्स का मतलब क्या होता है, रिस्क को इज्जत देना, माने आप रिस्की एसेट में इन्वेस्ट करोगे तो आपको ज्यादा रिटर्न चाहिए होगा, ठीक है। एंड जब आप पोर्टफोलियो थ्योरी करोगे तो उसमें एक सीएपीएम मॉडल है, उसमें एक सीएपीएम मॉडल है, कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल है। वो बोलता है R E, return on equity is R F plus R M minus R F into beta. Beta denote करता है स्टॉक का रिस्कीनेस, बीटा वन मतलब मार्केट, ठीक है। तो R F plus R M minus R F into beta, but अपने ये नहीं ले रहे हैं यहाँ पर, अपने क्या ले रहे हैं, सिर्फ आर एफ ले रहे हैं, क्योंकि रिस्क न्यूट्रल वर्ल्ड में क्या बोलता है, कोई भी टाइप के एसेट क्लास में इन्वेस्ट करिए, आपको जो रिटर्न मिलेगा वो क्या मिलेगा, रिस्क फ्री। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में जो वर्ड जब बोला ना रिस्क न्यूट्रल नहीं बोल के क्या निकल गया, रिस्क फ्री निकल गया, क्योंकि जो भी इंटरेस्ट रेट, जो भी, जो भी एसेट क्लास हो सबका इंटरेस्ट रेट क्या होगा, रिस्क फ्री। कौन से वर्ल्ड में, रिस्क न्यूट्रल में। और रियल वर्ल्ड में क्या होता है, रिस्क एवर्स होता है, ठीक है ना। थोड़ा सा नोट्स लिखिए। सबसे पहले मॉडल के एजम्पशंस बहुत इंपॉर्टेंट है, मॉडल के एजम्पशंस बहुत इंपॉर्टेंट है, लिखो। There are no trading cost, आज थोड़ा स्लो पढ़ा रहा हूँ क्योंकि तबीयत एकदम ठीक नहीं है। There are no trading cost. और सर्दी जुकाम बुखार सब हो गया। नहीं, एसी बंद करने से तो और बुखार हो जाएगा। There are no taxes, इसलिए बाबा पूछ रहा हूँ, समझ में आया ना अभी तक यहाँ तक, ठीक है। देयर कल भी क्लास है दो से चार, कल उठा देंगे, ठीक है। No taxes, no minimum oblique maximum units of trading. Stock and bonds can only be sold oblique bought at discrete times 1 2 dot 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 dot. The principle of no arbitrage applies. No arbitrage का मतलब क्या होता है लिखो, इस पॉइंट नंबर फाइव को थोड़ा एलैबोरेट कर रहे हैं। In order to avoid arbitrage we must have e to the power r जो है ना, इंटरेस्ट रेट फैक्टर, वो आपका बोलता है डाउन मूव और अप मूव के बीच में रहेगा। ऐसा क्यों बताओ तो? अगर ऐसा नहीं होगा तो आर्बिट्राज होगा, मैं समझाता हूं कैसे, ठीक है। सबसे पहले हम लोग लेते हैं केस वन, ठीक है। सॉरी एक मिनट रुको, सॉरी सॉरी एक मिनट।
ये वाला केस लेते हैं, इस पे तो नो आर्बिट्राज है। आर्बिट्राज मतलब अगर ये छोड़ के कुछ भी होगा तो आर्बिट्राज होना चाहिए। इस केस का मतलब क्या है, अगर शेयर नीचे गया, अगर शेयर नीचे गया तो माइनस टेन परसेंट, ऊपर गया तो plus ten percent, but risk free asset में अगर अपने इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आएगा प्लस ट्वेंटी परसेंट। ये पहला केस का मतलब तो यही है। E to the power R सबसे ज्यादा है ना, सबसे कम क्या है डी, फिर उसके बाद क्या है यू, और फिर उसके बाद क्या है ई पावर are. तो बोलने का मतलब क्या है, इसमें देखो, इसमें ध्यान से देखो, मैं बोलता हूं एक हजार करोड़, एक हजार करोड़ का शेयर बेच दिया, एक हजार करोड़ का शेयर बेच दिया, शेयर बेचेंगे तो पैसा आएगा, कहां से आया शेयर ये मत सोचो, शॉर्ट सेल कर दिया, ठीक है, एक हजार करोड़ का शेयर बेच दिया तो पैसा आया, वो पैसा से बॉन्ड खरीदा, बॉन्ड, बॉन्ड में इंटरेस्ट रेट कितना चल रहा है बीस परसेंट का, ठीक है। अब एक साल के बाद सोचो, एक साल के बाद सोचो फिगर्स इन करोड़, ठीक है, हजार का क्या हो जाएगा, ग्यारह सौ या फिर सॉरी ग्यारह सौ या फिर नौ सौ। तो अपने जब खरीदेंगे तो या तो ग्यारह सौ पे खरीदना पड़ेगा क्योंकि बेचे थे ना, यहां माइनस किए तो यहां प्लस करना पड़ेगा, तो प्लस अपने करेंगे या तो ग्यारह सौ पे या फिर नौ सौ पे, है कि नहीं। और बॉन्ड खरीदे थे हजार करोड़ का, उसका वैल्यू कितना हो जाएगा बारह सौ। तो बारह सौ का जो अमाउंट है वो मेरे को मिलेगा बॉन्ड बेच के। बॉन्ड बेचेंगे क्योंकि बॉन्ड खरीदे थे, बॉन्ड खरीदे थे ना, तो बॉन्ड बेचेंगे, तो बॉन्ड बेचने से कितना आएगा बारह सौ। उसको यूज क्या चीज में करेंगे, शेयर, शेयर बाय करने में। तो शेयर बाय कितना में होगा, या तो ग्यारह सौ में होगा या फिर नौ सौ में होगा। तो this is risk less profit, this is risk less profit, right. Risk less profit का मतलब क्या है, रिस्क लेस प्रॉफिट का मतलब क्या है, पक्का पक्का प्रॉफिट होगा ना। बारह सौ का रिसीवेबल है, अब अगर शेयर में जाएगा तो कितना जाएगा, ग्यारह सौ या फिर नौ सौ। अगर मार्केट ऊपर के तरफ में गया तो सौ रुपए का प्रॉफिट, नीचे की तरफ में गया तो तीन सौ का प्रॉफिट, राइट। ऊपर के तरफ में गया तो सौ रुपए का प्रॉफिट, नीचे के तरफ में गया तो तीन सौ का प्रॉफिट। प्रॉफिट होना तो पक्का ही है। ये था केस वन, ये था case one. Is it clear? Copy कर लीजिए इसको।
मैंने केस वन में अपन क्या कर रहे हैं, ये आर्बिट्राज समझाया तुम लोग को पहली बार, ये आर्बिट्राज समझाया तुम लोग को पहली बार। लॉ ऑफ वन प्राइस क्या बोलता है, अगर दो पोर्टफोलियो का मैच्योरिटी सेम है तो दोनों का प्रेजेंट वैल्यू भी सेम होगा। यहां पर अपने क्या कर रहे हैं, शॉर्ट सेल, शॉर्ट सेल कर रहे हैं ना। बोलो ठीक है, हाँ ठीक है ना। केस टू में आर्बिट्राज कैसे होगा, केस टू में आर्बिट्राज कैसे होगा? तुम लोग में से कोई अगर बॉम्बे जाना चाहता है तो एच डी एफ सी लाइफ में ओपनिंग आया है, ठीक है, तो बट एकदम श्योर because, uh, जो है वो बहुत रेस्पेक्टेड है, तो फिर, uh, मैं जो सीवी भेजूंगा आप लोग की तरफ से एकदम कंफर्म होना चाहिए, ठीक है। फिर मैं वैसे ही फिर पुश करूंगा। तो लाइफ इंश्योरेंस, ठीक है, core company, very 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 good company to start your work with. Starting में pay it will be an internship for six months, so pay will be less, but जैसे आप कन्वर्ट होते हो तो पे इज रफली एट लैक्स, रफली फोर्टी थाउजेंड के आसपास तो मिलना ही चाहिए, थर्टी से फोर्टी थाउजेंड के आसपास मिलना चाहिए। For the first six months don't see about the pay. If you want a core company, तो कोर कंपनी में पे कम होता है because the quality of work is very good. फिर आप तीन साल चार साल कोर कंपनी में काम करने के बाद आप कंसल्टिंग में जाते हो तो आपका वैल्यू एंड रेस्पेक्ट बहुत ज्यादा होता है, क्योंकि आप जो काम सीखते हो वो बहुत रेलेवेंट है, ठीक है ना। तो देख आज मेरा फीस ज्यादा है, CM2 तुमको अलग अलग रेट पे पढ़ाने वाला मिल जाएगा, बट ये सब चीज मेरे को पता है कोई नहीं बता पाएगा। तो ये pay is a very subjective thing कि आप कैसे जगह पे काम कर रहे हो। जैसे मान लो तुमको कोई कंपनी लिए पंद्रह लाख पे, बट वहां तुमको काम उतना क्वालिटी का नहीं सिखाएंगे, वो लोग दे ही ज्यादा पैसा इसलिए रहे हैं कि not always true but some of the cases में इट्स ट्रू। तो core is a good company to start with. तुम इंडस्ट्री के में रहोगे तुमको वो होगा, फिर तुम कंसल्टिंग में चले जाना, ठीक है। इस केस में बताओ क्या है, Nine zero three eight one one nine triple five, ठीक है, सीवी इस नंबर पे भेजना। इस केस में उल्टा करेंगे, इस केस में क्या करेंगे बताओ? लोन लेंगे बेसिकली। बॉन्ड सेल मतलब क्या, लोन ले रहे हैं, वन थाउजेंड करोड़ बॉन्ड सेल, जो पैसा आएगा उससे क्या करेंगे, वन थाउजेंड करोड़ शेयर बाय। क्योंकि अब क्या हो रहा है, ये मान लो दो परसेंट है, ये है पांच परसेंट और ये है दस परसेंट। माने शेयर ऐसा है ना कि नीचे जाने से भी आपको पॉजिटिव रिटर्न्स देगा, मार्केट नीचे भी जाएगा तो भी आपको पॉजिटिव रिटर्न्स देगा। हाँ हाँ हाँ, होता ही है, ठीक है। अब जैसे जो जो जनरल यूटिलिटी का चीज है, आप एक चीज समझो ना कि कोलगेट है तो तेरे पास पैसा नहीं भी होगा ना, एकदम अकाल आ जाएगा तो भी तू कोलगेट तो करेगा ही। रेजर है तो कुछ भी हो जाए तू इसको कैंची से तो क्या करेगा, तो इसको तो रेजर तो यूज करना ही पड़ेगा ना, तो सलून नहीं जाएगा बट तू रेजर तो यूज करेगा ही। तो कभी भी शेयर में जब इन्वेस्ट करते हैं ना, आप ये देखो, कॉमन सेंस अप्लाई करो, आप अपने आसपास में देखो कि क्या प्रोडक्ट यूज होता है, ठीक है। जब मार्केट रिसेशन में आता है तो लग्जरी गुड्स का डिमांड कम होता है, लग्जरी में प्रॉफिट ज्यादा होता है, बट उसमें बहुत ज्यादा अप्स एंड डाउन्स आता है। Education, medical and general utility की जो चीजें हैं, एडुकेशन में भी कैसा, अब जैसे you can defer your masters, you can defer your abroad, या फिर कोई अगर एक्सपेंसिव कोर्स तुम कर रहे हो वो तुम डेफर कर सकता है अगर तेरे पास पैसा एकदम नहीं है तो। बट जो बेसिक एडुकेशन है, ट्वेल्थ तक का जो एडुकेशन है वो कोई मिस आउट नहीं करता है, ग्रेजुएशन तक का जो है वो आ, कोई मिस आउट नहीं करता है, ठीक है। तो एडुकेशन जो बेसिक जो एडुकेशन है और जनरल यूटिलिटी की जो चीजें हैं आपके दिन पे, जैसे आप समझो कितना ही आ, तुम गरीब क्यों ना हो जाए बट तुम फैन रखेगा। एसी इज अ लग्जरी आज के दिन पे इंडिया पे, AC is a luxury but fan तुम यूज करेगा, ठीक है। तो अब जैसे वर्ल्ड कप स्पॉन्सर किया था, मेरे को उस कंपनी का नाम मुंह पे आ रहा है, पॉलीकैब, ठीक है। तुम देखो उसका शेयर प्राइस देखो, वायर्स वगैरह का काम करता है और भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स का काम करता है। तो जो जनरल यूटिलिटी की जो चीजें हैं, अब जैसे देख आ, इतना कंस्ट्रक्शन हो रहा है, इंफ्रा पे बहुत स्पेंड हो रहा है, सीमेंट इंडस्ट्री हो गया, तो आपको जो जनरल एकदम जो है ना, आप थोड़ा ब्रॉड सोचो। अब देख कोविड के टाइम पे लोगों का जॉब चला गया बट स्टिल खाना तो कोई बंद नहीं किया, ब्रिटानिया, आईटीसी, तो तुमको ये सब बेसिक बेसिक चीज देखना पड़ेगा कि कुछ कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं जो रिटर्न्स देंगी, माने बहुत लार्ज कंपनी है, मतलब समझ लो अलग-अलग टाइप का कंपनी है, ठीक है, तो ऐसा होता है, ऐसा बात नहीं है। माने मार्केट रिसेशन में जाएगा तो भी there will be some returns, ठीक है। तो ऐसा अगर मान लो ऐसा सिचुएशन होता है, तो अगर ऐसा सिचुएशन होता है तो अब आप क्या कर रहे हो, इसमें बॉन्ड सेल कर रहे हो ना, तो आप जब बॉन्ड बाय करोगे एक साल के बाद में तो आपको कितना देना पड़ेगा, हजार बीस, एंड यहाँ से आपका कितना आएगा, आपने जो शेयर बाय किए या तो हजार पचास आएगा या फिर ग्यारह सौ आएगा, तो क्या है, शॉर्ट शॉर्ट प्रॉफिट है, तो ये आर्बिट्राज हो गया। तो इसीलिए लोग बोलते हैं कि जो e to the power R है इसको बीच पे रखो, नहीं तो फिर आर्बिट्राज होगा ना। आप रिस्क ले ही क्यों रहे हो, आप पहले मेरे को ये बताओ ना। आज अगर आपको कोई ऐसा बोलता है कि ऊपर जाने से दस परसेंट, नीचे जाने से दस परसेंट, देखो शेयर अगर ऊपर गया तो प्लस टेन परसेंट, नीचे गया तो माइनस टेन परसेंट, इसीलिए तो मेरे को ये, मेरे को ये वेरिएबिलिटी नहीं चाहिए बोल के तो मैं आरएफ पे लगा के खुश हूं ना चार परसेंट पे, तभी तो मैं आरएफ पे चार परसेंट लगा के खुश हूं, ठीक है। तो E to the power R should always lie between D and U, ठीक है। लिखो नोट में लिखो, अंडर क्यू, क्यू क्या है, risk neutral world. Under Q we see that the expected return on the risky stock is the same as that on a risk free investment in cash. In other words, ठीक है, in other words under the probability measure Q, investors are neutral with regard to risk. They require no additional return for taking on more risk. ठीक है, बाकी कल करेंगे। कल दो बजे, कल लास्ट क्लास है दिल्ली में, फिर उसके बाद इक्कीस तारीख से। एंड, uh, हाँ अनुश्री, मैं स्क्रॉल अप कर रहा हूँ, एक मिनट रुक जाओ, दो मिनट तुम लोग को बता देते कैसे कैसे क्या करेंगे हम लोग। हाँ <clears throat> तो अभी जैसे हम लोग, अ, अभी हम लोग derivatives ही कर रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग इसको अभी थोड़ा टाइम लेके करेंगे। जैसे मेरा प्लान था कि मैं बीस तारीख तक derivatives करा दूं, बट मेरे को थोड़ा टाइम लगेगा इसमें। अभी हम लोग जैसे क्या है कि इसको करेंगे, थोड़ा मटेरियल का भी मैं करा रहा हूँ देख देख के धीरे धीरे क्या क्या टॉपिक है। पहले मटेरियल पूरा अच्छे से कराऊंगा, फिर बैक क्वेश्चन करेंगे।
और फिर रिवीजन नोट्स करेंगे। तो जैसे नवंबर एंड तक हो सकता है चार के जगह में दो ही टॉपिक हो, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसे derivatives एंड आपका ब्राउनियन मोशन। बट ये दोनों अगर अपना हो जाएगा ना अच्छे से, फिर बाकी में अपने को उतना प्रॉब्लम नहीं होगा। जैसे न-, आप समझो कि दिसंबर, नवंबर, आ, नवंबर एंड के बाद, जैसे दिसंबर पूरा मोस्टली क्लास नहीं होगा, ऑनलाइन में होगा, ऑनलाइन में होगा, मैं नहीं लूंगा मतलब। तो अपने टारगेट यही कर रहे हैं कि जो रिकॉर्डेड में वो भी देखो एंड जो कर रहे हैं उसको अच्छे से कर रहे हैं, ताकि इसमें अपना नंबर नहीं छूटे। ब्राउनियन का तीन चैप्टर एंड derivatives का, ये मिला के चालीस नंबर आपका आएगा ही आएगा। तो ये अपने को एकदम अच्छे से करना है, ताकि फिर जनवरी में जब अपने रिवाइव करें तो आपका रिकॉर्डिंग्स कंप्लीट हो जाना चाहिए, और मेरे को उसके बाद में दो टॉपिक और कराना पड़ेगा, जैसे आपका ब्लैक स्कोल्स हो गया, फाइव स्टेप प्रूफ हो गया and your term structure and credit risk. तो वो उसमें ज्यादा उतना टाइम नहीं लगता है, बट ये वाला इसमें कराने को बहुत कुछ है, तो मैं चाहता हूँ आपके पास सब कुछ एकदम पूरा अच्छे से ही करा दूं। ठीक है, ठीक है, थैंक यू।